बहुत स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Sakib Classes में। दोस्तों ये है कक्षा बारह हिंदी का पेपर। इस पेपर में पूछा जाता है डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का साहित्यिक परिचय, तो उसको कैसे लिखा जाएगा आज की इस video mein maine aapko बहुत ही आसान भाषा में बताने वाला हूं और एकदम डिटेल्स में बताऊंगा। और अगर आपको जीवन परिचय याद नहीं है तब आप जीवन परिचय कैसे लिखेंगे और आपको पूरा नंबर मिलेगा, एक भी नंबर नहीं कटेगा। बस वीडियो को अंत तक देखना। मैं ये भी बताऊँगा कि जीवन परिचय में अगर कुछ भी ना आता हो तब कैसे लिखना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं वासुदेव शरण अग्रवाल का साहित्यिक परिचय, जो कि बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देख सकते हैं इसमें क्या पूछा जा रहा है। निम्नलिखित में किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। यानी इसमें कहा जा रहा है किसी एक लेखक का, ये जो तीन लेखक दिए गए ना बाबू, इनमें से इनमें से किसी एक लेखक का, चाहे आप आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर एपीजे अब्दुल कलाम या फिर वासुदेव शरण अग्रवाल का किसी एक का लिखकर उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, यानी उनकी प्रमुख रचना को भी लिखिए। तो इस video mein हम देखेंगे सबसे पहले वासुदेव शरण अग्रवाल का साहित्यिक परिचय। और अगर साहित्यिक परिचय आपको याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं, तब आप कैसे लिखेंगे इसको हम लास्ट में बताएंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं वासुदेव शरण अग्रवाल का साहित्यिक परिचय, जो कि बाईस फरवरी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको लिखना किस तरीके से बोर्ड कॉपी में, ये ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या पाँच का, ठीक है, आपके प्रश्न पेपर में पूछा जाएगा प्रश्नोत्तर संख्या पाँच का में वासुदेव शरण अग्रवाल का साहित्यिक परिचय। सबसे पहले पॉइंट में दे, डाल देना है वासुदेव शरण अग्रवाल, फिर लिखना है साहित्यिक परिचय, हेडिंग डालना है, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए लिखना है वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म उन्नीस सौ चार ईस्वी में उत्तर प्रदेश के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। बिल्कुल सिंपल था, एकदम आसान भाषा में। वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म कब हुआ था बाबू? उन्नीस सौ चार ईस्वी में उत्तर प्रदेश के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम यानी इनके पापा का नाम विष्णु अग्रवाल था। इतना क्लियर है। अब देखिए, अब यहाँ नई लाइन से देखिए, अग्रवाल जी ने कई ग्रंथों का शोधन किया, यानी कई जो ग्रंथ है उसमें जो गलतियां थी उसे इन्होंने शुद्ध किया। जायसी के पद्मावत की संजीवनी व्याख्या और बाणभट्ट के हर्षचरित का सांस्कृतिक अध्ययन प्रस्तुत कर हिंदी साहित्य को गौरवान्वित किया, ठीक है। इन्होंने बाणभट्ट के हर्षचरित और जायसी के पद्मावत की व्याख्या की हिंदी में, जिससे हिंदी साहित्य का मान बढ़ा, यानी हिंदी साहित्य की इज्जत और भी बढ़ गई, ठीक है। इन्होंने पाली, संस्कृत एवं अंग्रेजी का गहन अध्ययन किया और एक काशी हिंदू विश्वविद्यालय में पुरातत्व एवं प्राचीन इतिहास विभाग के अध्यक्ष रहे और दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय के भी अध्यक्ष रहे। इतना क्लियर है। अब आगे देखिए, आगे लिखते हैं कि इन सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इस महान निबंधकार का निधन हो गया, यानी इस उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। अब कृतियाँ में आपको हेडिंग डाल देना है, यानी इनकी रचनाएं लिखनी है। रचनाएं में दो तीन आप लिख देंगे तो फिर भी आपका सही रहेगा, लेकिन इस तरीके से लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिलने वाले हैं। निबंध संग्रह में लिखेंगे पृथ्वी पुत्र, कल्पलता, कल्पवृक्ष, भारत की एकता और माता भूमि आदि, ठीक है। और शोध में लिखेंगे पाणिनिकालीन भारत और संपादन में पाली प्राकृत। और भाषा शैली लिखना बहुत ज़रूरी होता है, एक लाइन लिखना होता है, ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको नंबर बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। यानी इनकी भाषा शैली क्या थी, इनकी भाषा कैसी मिलती है इनके रचनाओं में, ठीक है। भाषा शैली में आप लिखेंगे डॉक्टर अग्रवाल जी की भाषा शुद्ध एवं परिष्कृत खड़ी बोली थी, शैली विचार प्रधान एवं व्याख्यात्मक थी, बिल्कुल सिंपल सा। और हिंदी साहित्य में स्थान लास्ट में लिखना होता है, इससे एग्जामिनर बिल्कुल खुश हो जाता है बाबू आपके ऊपर और नंबर आपको भर भर के देता है। हिंदी साहित्य में स्थान लिखेंगे डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल हिंदी साहित्य में निबंधकार, शोधकर्ता, संपादक के रूप में सदैव स्मरणीय रहेंगे। बिल्कुल सिंपल सी भाषा है, ठीक है बाबू। अब देखिए आगे आपको लिखना है, किस तरीके से लिखना है। अगर आपको जीवन परिचय कुछ नहीं आ रहा है तो मैं आपको इसी पेपर की मदद से लिख कर बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। अब आ चुके आप क्वेश्चन पेपर में, अब इसमें आ नहीं रहा है जीवन परिचय, तब आप कैसे लिखेंगे, ध्यान से सुनना मेरी बात को। सबसे पहले देखिए प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या पाँच का, ठीक है, यहाँ पर प्रश्नोत्तर संख्या पाँच का। अब जिस लेखक का आप लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का लिखते तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट होता आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब यहाँ पर हम तीसरा लिख रहे हैं तो तीसरा पॉइंट डालेंगे वासुदेव शरण अग्रवाल। क्लियर है। आप देखिए अब यहाँ क्वेश्चन पेपर में क्या आपसे पूछ रहा है, क्वेश्चन पेपर में पूछ रहा है निम्नलिखित में किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए, तो आपको सिंपली लिख हेडिंग डाल देना है साहित्यिक परिचय। अब आपको इसमें कुछ नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, ध्यान से सुनना मेरी बातों को, ठीक है। अब इसमें अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है तो आप लिखेंगे वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म, ठीक है, जन्म 1904 ईस्वी। इतना आप याद कर लो, सिर्फ इतना, थोड़ी सी चीज़ आप याद कर लो, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। 1904 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। यहाँ तक सिर्फ याद कर लो मेरे भाई, वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म 1904 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम विष्णु अग्रवाल था, ठीक है, इतना क्लियर है। अब आपको कुछ नहीं आ रहा है तब आपको क्या करना है ना, देखिए आपसे अब की बार पूछा जाएगा अपठित गद्यांश, पहले नहीं आता था अब आता था, अब आने लगा है। आप देखिए अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है तो यहाँ से आपको देखें देखिए यहाँ से उठाना, वह अपने के पांडित समझौता था, यहाँ से ये जो आपका पैसेज है यहाँ से आपको उठाना फुल स्टॉप से और इस फुल स्टॉप तक, ठीक है, इस फुल स्टॉप तक लिख देना है। उसके बाद लास्ट में लिख देना है कि इनकी मृत्यु इतने सन में हुई थी। बिल्कुल एग्जामिनर आपके ऊपर बाबू खुश हो जाएगा और पूरा नंबर देगा, ये हमारी गारंटी है, ठीक है। कहाँ से लिखना है, यहाँ से शुरू, जैसे यहाँ से शुरुआत करना है तो इसमें यहाँ से उठाना है ना और यहाँ तक बिल्कुल छाप देना है, ठीक है। अब देखिए अब आता है इनकी रचनाएं कैसे लिखेंगे उसको भी हम समझाते हैं। रचनाएं हेडिंग डाल देना, ये सब नहीं डालेंगे फिर भी गलत, फिर भी आपके नंबर नहीं करेंगे। रचना में लिख देना इनकी प्रमुख रचना निम्नलिखित है। अब रचनाएं कहाँ से आप लाएंगे, आपको आता आ तो रहा नहीं है, ठीक है। तो इसलिए देखिए जैसे यहाँ पर देखिए आवारा मसीहा आप डाल दें, लल्लू लाल शिक्षा का उद्देश्य डाल दें, और देखिए वासुदेव शरण, अब देखिए एक मिनट एक मिनट यहाँ पर आप डाल दें द्विवेदी प्रिय प्रवास, कामायनी, रामचरितमानस, ये सब रामचरितमानस नहीं, थोड़ा देखिए जो फेमस रचना है उसका नाम आपको नहीं लिखना है। जैसे यहाँ पर भारत भारती आप डाल दें, और देखिए और आप डाल सकते हैं साकेत मामा, और फिर प्रिय प्रवास भी डाल सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से जब आप लिखेंगे ना तो आपका भले ही गलत हो, लेकिन अगर आप कट पिट उसमें नहीं करेंगे ना तो एग्जामिनर को देखो कॉपी बहुत ही ज़्यादा चेक करनी रहती है, तो एग्जामिनर जल्दी जल्दी आपको चेक कर देगा और आपका अगर नंबर भी काटेंगे ना तो पाँच के जगह चार नंबर तो दे ही देगा। तो इस तरीके से ज़रूर लिख कर आना, क्वेश्चन एक भी छोड़कर नहीं आना। जैसा आज की इस video mein हमने बताया है वैसे अगर आप लिख कर आते हो तो एग्जामिनर बिल्कुल खुश हो जाएगा और पाँच में पाँच नंबर आपको ज़रूर देगा। चलिए आज की इस video में बस यही इतना बताना था। जीवन परिचय साहित्यिक परिचय में बहुत डाउट्स होते हैं तो मैंने सोचा इसे क्लियर कर दिया जाए। तो अगर आपका डाउट क्लियर हो गया है तो कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर देना, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं आपसे किसी और video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।